सो गाइस ये है Realme 12 5G smartphone और आपको इसमें ना 108 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है। बट अंदर जो कैमरा ऐप मिलता है ना उसमें भी आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं। तो वही सारे फीचर्स मैं आज की इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। मेरा नाम है रोशनी, आप सभी का Tech 4 Roshni में स्वागत है। तो सबसे फर्स्ट में आपको मिल जाता है नाइट मोड। देखो आप नाइट में फ़ोटो वगैरह निकालते हैं ना तो यहाँ फ़ोटो मोड से नहीं निकालिएगा, आप सिंपली नाइट मोड पर आकर निकालना, आपकी जो फ़ोटो है वो बहुत अच्छी आने वाली है। आप फ़ोटो मोड से और नाइट मोड से दोनों से फ़ोटो निकालेंगे ना, जो नाइट मोड वाली फ़ोटो रहेगी वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी होगी, इसलिए आप नाइट में ना नाइट मोड का यूज़ करिएगा। यहाँ पर आपको फ़िल्टर वगैरह दिए गए हैं, तो जो भी फ़िल्टर आपको पसंद हो आप फ़िल्टर का यूज़ कर लेना। और यहाँ 0.6 पर आकर आप ना 10 से 15 लोग एक साथ यहाँ पर नाइट में फ़ोटो निकाल सकते हैं। और यहाँ पर प्रो का फीचर्स भी दिए गए हैं, बट मेरे हिसाब से ना यार अगर आप ना डीएसएलआर चलाना जानते हैं तभी आप इस फीचर्स का यूज़ करिएगा, क्योंकि इसमें ना डीएसएलआर की कुछ सेटिंग मिल जाती हैं जिनका यूज़ करके आप यहाँ पर बहुत अच्छी फ़ोटो निकाल सकते हैं नाइट मोड में। Then यहाँ से आप टाइमर वगैरह सेट कर सकते हैं या फिर आपको किस साइज में फ़ोटो निकालना है यहाँ से सेट कर पाएंगे। और अभी आप ये जो फीचर्स देख रहे हैं ना ये काफ़ी कमाल का फीचर्स है, इसे मैं आगे आपको बताने वाली हूँ। नेक्स्ट आपको यहाँ मोर पर आना है, then ना यहाँ ग्रुप पोर्ट्रेट पर आना है। अब आप यहाँ से ना ग्रुप पोर्ट्रेट फ़ोटो निकाल सकते हैं, मतलब कि पीछे का जो बैकग्राउंड है वो ब्लर रहेगा और यहाँ से आप फ़ोटो वगैरह निकाल सकते हैं, मतलब कि पीछे का बैकग्राउंड ब्लर करके ग्रुप में फ़ोटो निकाल पाएंगे यहाँ से। कुछ इस टाइप से आप देखो यहाँ पर फ़ोटो निकलेंगी। अब आपको बैक आना है, नेक्स्ट फीचर्स यहीं मोर पर आपको यहाँ ना लॉन्ग एक्सपोजर पर आ जाना है। अब आप यहाँ से लॉन्ग एक्सपोजर वाली फ़ोटो निकाल सकते हैं। आप देखो कुछ इस टाइप की आप यहाँ से ना फ़ोटो निकाल पाएंगे लॉन्ग एक्सपोजर से। यहाँ पर आपको इसके फ़िल्टर वगैरह दिए गए हैं, अगर आपको इस टाइप की फ़ोटो निकालना है तो इस टाइप के फ़िल्टर को यूज़ कर लेना है। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, अगर आपको इस टाइप की फ़ोटो निकालना है तो इसे कर लेना है। आप अगर आप इस टाइप की फ़ोटो निकालना चाहते हैं तो यहाँ इसे सिलेक्ट कर लेना है। तो आपको यहाँ पर अलग अलग स्टाइल मिल गई है लॉन्ग एक्सपोजर की, आप अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर लीजिएगा। फ्लैश लाइट का भी आप यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट आपको यहीं मोर पर आ जाना है। यहाँ पर आपको प्रो मिल जाता है, पेनो मिल जाता है। और अगर आप हमारी वीडियो पहले से ही देखते आ रहे हैं तो आपको पता ही होगा कि इन दोनों का यूज़ कैसे करना है। Then आपको यहाँ पर ना डबल व्यू वीडियो भी मिल जाता है, तो यहाँ से आप फ्रंट और रियर दोनों का दिखाते हुए वीडियो वगैरह शूट कर सकते हैं। इसमें भी आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाएंगे, तो आप अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर लीजिएगा। नेक्स्ट आपको ना ये टिल्ट शिफ्ट पर आ जाना है। अब देखो कुछ इस टाइप से ना आपका जो सब्जेक्ट रहेगा सिर्फ सब्जेक्ट को ही बस ये क्लियर दिखाएगा, बाकी जो आइट साइड का बैकग्राउंड रहेगा ना वो ब्लर हो जाता है। और यहाँ से आप अपर्चर को कम ज़्यादा कर सकते हैं, मतलब कि पीछे का बैकग्राउंड कितना दिखाना है आप यहाँ से कर पाएंगे। वाइट एंगल में भी आप यहाँ पर यूज़ कर पाएंगे। और आप स्मार्ट हो यार, ये सभी फीचर्स आपको पहले से ही पता होंगे तो मुझे बताने की ज़रूरत है ही नहीं। नेक्स्ट आप यहाँ से टैक्स स्कैनर का यूज़ कर पाएंगे। और माइक्रो ये ना नया फीचर है, आप यहाँ पर क्लिक कर देना अब आप यहाँ से किसी भी फ़ोटो को डिटेल से देख सकते हैं। फिल्टर वगैरह का भी आप यहाँ से यूज़ कर पाएंगे। अब बैक आएंगे आप नेक्स्ट फीचर्स, आपको यहाँ पर टेक्स्ट स्कैनर भी मिल जाता है, तो आप अपने अकॉर्डिंग इसका यूज़ कर लीजिएगा। फिल्म मोड, ये इस टाइप से आप ना फिल्म के टाइप में यहाँ वीडियो शूट कर पाएंगे। और गाइस अगर आप फोटो में अपना नाम वगैरह दिखाना चाहते हैं, मतलब वाटर मार्क डालना चाहते हैं, तो आप डाल सकते हैं। आप यहाँ स्ट्रीट मोड पर आना। अब आप यहाँ से ना सब्जेक्ट को जूम करके फ़ोटो निकाल सकते हैं। आप देखो कुछ इस टाइप से सब्जेक्ट जूम हो जाता। आपका सब्जेक्ट बहुत दूर है तो आपको यहाँ जूम को ऑन कर लेना, देन यहाँ पर क्लिक करेंगे ना तो वो ऑटोमेटिक ही सब्जेक्ट जूम हो जाता है। और भी आपको यहाँ पर बहुत सारे फीचर्स दिए गए हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर लीजिएगा। अब यहाँ आ जाना है फोटो मोड पर। फोटो मोड के भी नॉर्मली फीचर्स आपको पता होंगे, बट यहाँ पर ना आप ये यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो ये होता है गूगल लेंस। यहाँ से आप किसी भी प्रोडक्ट की फ़ोटो निकालेंगे तो वो ऑटोमेटिकली आपको उस प्रोडक्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर ले जा लेता है। यहाँ से आप उस प्रोडक्ट की ए टू जेड डिटेल ले सकते हैं। और आपको कोई फ्लावर या फिर वर्ड्स का नाम पता नहीं है तो आप यहाँ आप उसकी फ़ोटो कैप्चर करना, देन गूगल बता देगा कि उसका क्या नाम है। और आपके पास कोई डॉक्यूमेंट है जो कि अदर लैंग्वेज में है, आप उसकी फ़ोटो निकालेंगे और यहाँ ट्रांसलेट पर क्लिक कर देंगे ना तो वो आप उसे किसी भी लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर सकते हैं। नेक्स्ट फीचर्स, यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है। अब ये सारे फीचर्स आपको पहले से ही पता होंगे कि एच डी आर को हमेशा ऑन करके रखना चाहिए, बट आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे ना ये आपका ऑफ रहेगा, इसे ऑन कर लेना है। ये ना काफ़ी कमाल का फीचर्स है। अब आप दूर रख देंगे अपने फ़ोन को तो तीन तीन सेकंड में आपको पाँच शॉट निकलेंगे, तो आप अलग अलग पोजीशन में खड़े हो सकते हैं। आप यहाँ ना अलग अलग पोजीशन में पाँच फ़ोटो एक साथ निकाल सकते हैं तीन तीन सेकंड बाद। नेक्स्ट आपको वीडियो पर आकर यहाँ ना सेटिंग में आना है। यहाँ मिल जाएगा वाटरमार्क। अगर आप फोटो में वाटरमार्क दिखाना चाहते हैं, मॉडल का नेम, अपना नाम, डेट एंड टाइम दिखाना चाहते हैं तो आपको इसे ऑन कर लेना है, और नहीं दिखाना चाहते तो ये पहले से ही ऑफ रहता है। एक स्टेप बैक आएंगे आप। नेक्स्ट फीचर्स, यहाँ ना शटर साउंड, अगर जो आप फोटो क्लिक करते हैं जो साउंड आता है इसे बंद करना चाहते हैं तो इसे ऑफ कर देना है, नहीं तो ये ऑन रहता ही है। और मिरर सेल्फी को आपको ऑफ करके ही रखना चाहिए। इससे क्या होता है, आप कोई भी सेल्फी वगैरह लेते हैं कुछ इस टाइप से तो वो इस टाइप से मिरर हो जाती है, इसलिए आप इसे ऑफ कर कर ही रखिएगा। नीचे शूटिंग मेथड पर आ जाएंगे, ये दोनों फीचर्स ना ऑफ है तो अब इनको ऑन कर लेना है। अब आप कैमरे में आएंगे और कहीं भी ऐसा क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक ही फ़ोटो कैप्चर हो जाती है। और आप सेल्फी कैमरे में रहेंगे, अपने हाथ को इस टाइप से दिखा देंगे तो भी ऑटोमेटिक फ़ोटो निकल जाएगी। नेक्स्ट फीचर्स क्विक लॉन्च, ये ना ऑफ रहेगा, इसे ऑन कर लेना है। अब आपका फ़ोन ऐसा बंद रहेगा, लॉक रहेगा ना, तो आप वॉल्यूम माइनस बटन को ऐसा दो बार प्रेस करेंगे तो ऑटोमेटिक कैमरा ओपन हो जाएगा। नेक्स्ट, अगर आप बैकग्राउंड को ब्लर करके फ़ोटो निकालना चाहते हैं तो यहाँ आपको ना पोर्ट्रेट मोड पर आ जाना है।
आप यहाँ पर क्लिक करके अपर्चर को कम ज़्यादा कर सकते हैं, मतलब कि पीछे का जो बैकग्राउंड ब्लर हो रहा है ना, अगर आपको ज़्यादा ब्लर चाहिए तो अपर्चर को वीक कर देना है और ब्लर कम चाहिए तो अपर्चर को स्ट्रॉन्ग कर देना है। बाकी यहाँ पर आपको फ़िल्टर वगैरह मिल जाएंगे, फेस की ब्यूटी को आप यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं, ये सभी तो आपको पता ही होंगे। नेक्स्ट फीचर्स, आपने कोई भी फ़ोटो वगैरह निकाली है पोर्ट्रेट मोड से या फिर किसी भी मोड से निकाली है, यहाँ गैलरी पर आएंगे और उस फोटो पर ऐसा लॉन्ग टैप करेंगे ना तो आप इस फोटो को ऐसा क्रॉप करके रख सकते हैं। यहाँ पर आप देख भी पाएंगे कि आपने किन किन फ़ोटो को क्रॉप करा है। देन आप एक बार और ऐसा क्रॉप करेंगे और यहीं पर आप कहीं भी शेयर कर सकते हैं, यहाँ से व्हाट्सअप या फिर फेसबुक में आपको फ़ोटो शेयर करना है क्रॉप वाली तो आप यहाँ से कर पाएंगे। तो ये फीचर्स मुझे बहुत अच्छा लगा इस फ़ोन में, तो आप इसका भी यूज़ करिएगा। सो गाइस, ये रहे इस फ़ोन के कैमरे के अमेजिंग एंड हिडन फीचर्स। कौन सा फीचर्स आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। देखो अगर आपसे कोई सेटिंग गड़बड़ हो गई है ना तो इसके लिए यहाँ सेटिंग पर आना है, देन नीचे रीस्टोर डिफ़ॉल्ट पर आ जाना है। एक बार और रीस्टोर डिफ़ॉल्ट पर क्लिक करेंगे तो आपका फ़ोन जैसे पहले था वैसे ही हो जाएगा। सो गाइस, आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर देना। वीडियो बनाने में ना बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है यार, तो प्लीज़ एक लाइक तो कर ही देना। और अगर आप चैनल में नए हैं तो फिर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सिलेक्ट कर लेना। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.